इतना बड़ा हंगामा हो जाएगा किसी को उमीद भी नहीं थी होता भी क्यों नहीं आसिम कहां अपने आपको रोकने वाले एक रात में आसिम ने हिमान्शी को वो सब करने पर मजबूर किया जो हिमान्शी को नहीं करना चाहिए था घर में अपनों के आते ही हर कोई एक दूसरे में मगन हो गया लेकिन आसिम और हिमांशी तो सबसे अलग दिखे इनकी प्यार की बाते खत्म होने का नाम ही नहीं ले रही थी काफी रात तक दोनों बिस्तर में अपने रिलेशनशिप की बाते करते रहे हिमाशी ने बताया कि अपने ब्रेक अप के वक्त बहुत अकेली पड़ गई थी हिमाशी ने ये भी बताया कि उनका ब्रेक अप बिग बॉस की बज़े से हुआ हिमानशी ने आसीम को बताया कि दुनिया भर के कमेंड्स लोग कर रह थे, लोग तरह तरह की बाते कर रह थे हिमानशी ने बताया कि मैं इतनी इरिठेट हो गई थी कि मैं हाथ से चीजे फेकने लगी थी, घर में तोड़ फोड मचा दि थी, खुद को मारने लगी थी वैसे आपको क्या लगता है कि हिमानशी को ये सब बातें यहां शो में बताना ठीक था वो भी आसिम को क्योंकि आसिम के प्रोपोजर को तो हिमानशी ने अभी एकसेप्टनेंग किया है जिस तरह से वो आसिम से अपती परसनल बातें शेयर कर रही है उससे तो यही लग रहा है कि आसिम उनके लिए बहुत क्लोज हो चुके है मिलम न्यूज रिपोर्ट